अगर आप भी बच्चों को टिफ़िन में कुछ हेल्दी और टेस्टी देना चाहते हैं तो Soya Chunks की ये recipe एक बार ज़रूर ट्राई करें, यकीन माने बच्चों को बहुत पसंद आएगा। तो इसके लिए यहाँ पे मैंने लिया है लगभग 100 ग्राम soyabin. तो अब हम इसको डाल देते हैं एक बड़े से बर्तन में और इसमें अब हम डालेंगे गर्म पानी। अगर आपको जल्दबाजी नहीं है तो आप इसमें नॉर्मल ठंडा पानी डालकर भी इसे आधे घंटे के लिए रख सकते हैं, लेकिन अगर आप गर्म पानी डालेंगे तो ये पाँच से दस मिनट में ही अच्छे से फूल जाएगा। तो ये देखिए ये अच्छे तरीके से फूल गया है। अभी ये थोड़ा थोड़ा गर्म है तो हम इसका पानी दो से तीन बार चेंज करने के बाद हम इसको आपको दिखा रहे हैं। और अब हम इसको हाथों से अच्छे तरीके से दबाएंगे और इसका पा-, सारा पानी जो है इसमें से निचोड़ लेंगे। तो आप देख सकते हैं पानी इसमें बिल्कुल भी नहीं रहना चाहिए। इसको हाथों से अच्छे तरीके से आपसे जितना हो सके आप उतना ज़्यादा इसको, आ, दबा करके सारा पानी इसका आप निकाल दीजिएगा। तो इसी तरीके से हम सारे सोया में से पानी निकाल देते हैं। तो ये देखिए मैंने सारे पानी को निकाल करके अलग कर दिया है। अब हम डालेंगे इसमें कुछ चीज़। तो इसमें सबसे पहले हम डालेंगे आधा चम्मच नमक, आधा चम्मच लिया है मैंने यहाँ पे कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, ये बस कलर के लिए है। और साथ में यहाँ पे मैंने दो टेबलस्पून लिया है बेसन। पहले आप बेसन थोड़ा-थोड़ा करके डालें, अगर आपको ज़रूरत हो तो फिर तभी बाद में डालें, लेकिन पहले थोड़ा-थोड़ा करके डालें। फिर सारे चीज़ों को अच्छे तरीके से हमें इसमें मिक्स करना है। तो लगातार आप इसको अच्छे तरीके से हाथों से मिलाते रहिएगा, ये अच्छे से मिक्स हो जाएंगे। तो ये देखिए आ, सारे सोया में ये मसाले जो है अच्छे से मिक्स हो गए हैं। और गैस पर रख दिया था मैंने कढ़ाई पहले से ही गर्म होने के लिए, उसमें डाल दिया था मैंने सरसों का तेल। उसके बाद ये जो मैंने soyabin रखा हुआ था इसको मैंने इसमें डाल दिया है। उसके बाद अब हम इसको अच्छे तरीके से लो टू मीडियम फ्लेम पर भुनेंगे ताकि ये soyabin जो है वो अच्छे से थोड़े से क्रिस्प हो जाए और इसका जो पानी है वो सूख भी जाए और इस पर जो मसाले लगे हुए हैं वो भी अच्छे तरीके से भुन जाए। तो गैस की फ्लेम लो टू मीडियम रखनी है और ये जल्दी ही भुन जाते हैं। तो आप देख सकते हैं ये अच्छे तरीके से भुन गए हैं। अब हम इनको वापस से उसी बर्तन में निकाल लेते हैं। ये बहुत जल्दी भुन जाते हैं, ये थोड़ा सा तले में चिपकते हैं पर घबराने की कोई बात नहीं है। तो इस तरीके से मैंने इसको निकाल दिया है और वापस से मैंने कढ़ाई साफ़ कर दिया है और उसमें डाल दिया है तीन टेबलस्पून सरसों का तेल। तेल गर्म हो जाए फिर डाल दिया आधा चम्मच जीरा, एक चम्मच मैंने लहसुन को बारीक करके रखा था उसे भी डाल दिया है, आ, दो प्याज को मैंने बारीक काट करके रखा है उसे भी डाल दिया है और सबको अच्छे तरीके से थोड़ा सा गोल्डन ब्राउन होने तक हम इसको भून लेंगे। उसके बाद then मैंने यहाँ पे लिया है आधा शिमला मिर्च, इसको डाल दिया है। तीन टमाटर को मैंने बारीक बारीक कट किया था उसे भी हम डाल देंगे इसमें और दोनों को अच्छे तरीके से पकाएंगे और इनको हमें तब तक भुनना है जब तक कि टमाटर हमारे अच्छे से सॉफ्ट ना हो जाए। तो ये देखिए टमाटर हमारे अच्छे से सॉफ्ट हो गए हैं और इसको सॉफ्ट करने में हमें दो से तीन मिनट का समय लगा है। अब हम इसमें डाल देते हैं garam masala, धनिया पाउडर, हल्दी पाउडर, साथ में थोड़ा सा कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर कलर के लिए। अगर आप बच्चों के लिए बना रहे हैं तो मिर्च को स्किप भी कर सकते हैं। अगर आपके बच्चे तीखा खाते हैं तो आप उसमें मिर्च डाल भी सकते हैं, पर मेरे यहाँ बच्चे तीखा नहीं खाते हैं बहुत ज़्यादा, तो मैंने यहाँ पे मिर्च को स्किप कर दिया है। अब हम इसमें डाल देंगे थोड़ा सा पानी, और पानी डालने के बाद इसको हम अच्छे तरीके से भुनेंगे ताकि हमारे मसाले जो है वो अच्छे से पक जाए और जले भी ना। तो इनको हमें लगातार अच्छे तरीके से भुनना है। तो ये देखिए मसाले हमारे अच्छे तरीके से पक गए हैं। अब इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी है तो अब हम इसमें डाल देंगे ये Soya Chunks, ताकि ये अच्छे तरीके से सारे मसाले जो है इसके अंदर आ, मिक्स हो जाएं। तो अब हम इसको लगातार चलाते हुए अच्छे तरीके से सारे मसालों को इसमें मिक्स कर देंगे। तो ये देख सकते हैं आप, सारे मसाले इसमें अच्छे तरीके से मिक्स हो गए हैं। अब हम इसमें डाल दें हैं दो कप पानी। तो ये नॉर्मल पानी है, आप चाहे तो गर्म पानी का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। सबको अच्छे तरीके से मिक्स करने के बाद हम इसे ढक करके रख देंगे लगभग पाँच मिनट तक लो टू मीडियम फ्लेम पर इसे हम पकने के लिए। तो एक बार आप भी इस recipe को ज़रूर ट्राई करिएगा, बच्चों को बहुत पसंद आएगा और ये बहुत जल्दी बच्चों के टिफ़िन के लिए तैयार भी हो जाएगा। तो ये देखिए recipe हमारी बन करके तैयार हो गई है। थोड़ा सा kasuri methi हम ऊपर से डाल देते हैं ताकि इससे इसका टेस्ट जो है और बढ़ जाए। अगर आपके पास हरा धनिया है तो आप उसे भी डाल सकते हैं, पर हमारे यहाँ इस समय हरा धनिया आना बंद हो गया है तो इसलिए यहाँ पर मैंने kasuri methi डाल दिया है। सबको अच्छे से मिक्स करेंगे और चलिए अब हम इसको निकाल लेते हैं। तो ये देखिए बहुत ही जल्दी तैयार हो गई हमारी ये आज के टिफ़िन वाली recipe. अगर आप भी बच्चों को कुछ इसी तरीके से हेल्दी और टेस्टी देना चाहते हैं तो एक बार Soya Chunks की ये वाली recipe ज़रूर ट्राई करिएगा। यकीन मानिए आपको बहुत पसंद आएगा और आपके बच्चे भी इसे बहुत चाव से खाएंगे और पूरा टिफ़िन एक बार में ही साफ़ करके आएंगे। तो एक बार मेरे कहने से आप भी इस recipe को ज़रूर ट्राई करिएगा, यकीन मानिए आपको भी बहुत पसंद आएगा। तो आप इसे चाहे चावल के साथ खाएं, रोटी के साथ खाएं, पूड़ी या पराठे के साथ खाएं, सबके साथ इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। तो आपको मेरी आज की recipe कैसी लगी मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। साथ में ही बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा ताकि मैं आगे जो भी वीडियो आप सबके लिए लेकर आऊँ आपको उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल जाए। तो हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय फ्रेंड्स।